हाय गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी छात्र BA 2nd year में है दोस्तों, और BA 2nd year का ये हम लेके आए हैं आपके लिए एजुकेशन, जिसे हम शिक्षा शास्त्र बोलते हैं। तो एजुकेशन का जो आपका पेपर है वो दोस्तों, जो एजुकेशन का पेपर है वो है second paper, education second paper, BA 2nd year education second paper 2022 में आने वाले क्वेश्चन जो Mcq को है, मतलब कि बहुविकल्पीय क्वेश्चन को देखेंगे इस वीडियो में। हम यूनिट नंबर 1 को देखेंगे इस वीडियो में। लगभग में जो 50 क्वेश्चन होंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम 2022 के लिए। फिर यूनिट नंबर 2 को देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में, यूनिट नंबर 3, यूनिट नंबर 4, यूनिट नंबर 5। ज्यादा बड़ी वीडियो भी नहीं करेंगे, छोटी छोटी वीडियो में हम अच्छे तरीके से सब कुछ सीखेंगे, ठीक है। तो सभी छात्रों से कहना चाहूंगा, अभी तक आपने हमारा चैनल Paper Hacker को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। और आप जो PDF देख रहे हैं इसे, इसे यदि आप डाउनलोड करना चाहते हैं अपने फोन में, तो आप इसकी PDF को भी डाउनलोड कर सकते हैं। PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, जाके डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। और हमने इसका एक ऐप भी बना रखा है, ऐप Play Store पर मिल जाएगा, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन हमारे सामने आ चुका है। पहला क्वेश्चन है, स्वास्थ्य शरीर में स्वास्थ्य मस्तिष्क का निर्माण ही शिक्षा है, ये कथन किसका है? ये किसने कहा था कि स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क का निर्माण ही शिक्षा है? ये कितने, ये कथन किसका है? ये किसने, किसके द्वारा कहा गया था? तो चार ऑप्शन है, विवेकानंद, अरस्तु। तो हम सभी का आंसर अरस्तु आएगा, ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, ध्यान से देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य की जो अंतर्निहित पूर्णता को अभिव्यक्त करना शिक्षा है, यह कथन किसका है? मनुष्य की अंतर्निहित पूर्णता को अभिव्यक्त करना शिक्षा है, यह कथन किसका है? सभी लोग बताएंगे एक बार। बिल्कुल राइट, ऑप्शन नंबर सभी का डी की ओर आना चाहिए, विवेकानंद का ये कथन है। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं, वो क्वेश्चन लेके आए हैं। एग्जाम 2022 में आप पक्का बता रहा हूं 85% यहां देखने को मिलेगा, सारा का सारा यहीं से फंसेगा। आप PDF को डाउनलोड कर लेना, मैं आपसे वादा करता हूं कि फेल नहीं होने दूंगा, बस PDF को डाउनलोड कर लो ध्यान से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा की संकुचित अर्थ क्या होता है? बताओ, शिक्षा का संकुचित अर्थ क्या होता है? सभी का आंसर ऑप्शन नंबर बी की आना चाहिए। शिक्षा एक निश्चित स्थान और समय और निश्चित समय वस्तु के अनुसार चलने वाली प्रक्रिया है। शिक्षा क्या है? एक निश्चित स्थान, समय तथा निश्चित विषय वस्तु के अनुसार चलने वाली प्रक्रिया है। याद रखेंगे, ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है, शिक्षा एक द्विमुखी प्रक्रिया है, यह सबसे पहले किसने कहा था? कि शिक्षा एक क्या है? द्विमुखी प्रक्रिया है, यह सबसे पहले किसने कहा था? बिल्कुल राइट, ऑप्शन क्या आएगा? एडम ने कहा था, ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। किसके द्वारा कहा गया था? एडम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा एक त्रिमुखीय प्रक्रिया है, ये द्विमुखीय जिसने कहा वो एडम ने कहा था, त्रिमुखीय किसने कहा था? ये कथन किसका है? सभी लोग बताएंगे एक बार।
बहुत ही बढ़िया, ऑप्शन नंबर सभी का डी की ओर आना चाहिए, जॉन ड्यूवी। ऑप्शन नंबर किसने दिया है? John Dewey. Option number D की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, छठा क्वेश्चन है, शिक्षा नैतिक चरित्र का उत्तम विकास है, ये कथन किसका है? शिक्षा नैतिक चरित्र का उत्तम विकास है, ये कथन किसका है? सभी का option number Herbart, option number B की ओर जाएंगे, हर्बर्ट ने कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा को मनुष्य एवं समाज का निर्माण करना चाहिए। शिक्षा को मनुष्य एवं समाज का निर्माण करना चाहिए, ये कथन किसका है? शिक्षा को मनुष्य एवं समाज का निर्माण करना चाहिए, ये कथन किसका है? सभी लोग कमेंट सेक्शन में आंसर देंगे। बहुत ही बढ़िया, राधा कृष्ण का है, ऑप्शन नंबर डी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिक्षा जन्म से प्रारंभ तक, देखो जन्म से प्रारंभ होती है, मतलब क्या है, शिक्षा जन्म से प्रारंभ होती है और मां सर्वोत्तम क्या होती है, सेविका है। सेविका कह सकते हैं कि जो मां वो सर्वोत्तम सेविका है, ये कथन किसका है? मतलब शिक्षा जन्म से प्रारंभ होती है और जो मां होती है, जो बच्चे को सर्वोत्तम कह सकते हैं, वो सेविका होती है, उसको शिक्षा देती है बच्चे को, तो ये कथन किसका है? बहुत ही बढ़िया, रूसो का है ये, ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है व्यापक, देखो यहां क्या है, व्यापक अर्थ में शिक्षा एक ऐसी प्रक्रिया है जो आजीवन चलती रहती है और जीवन के प्रयास प्रत्येक अनुभव से उसके भंडार में वृद्धि होती है, ये कथन किसका है? व्यापक अर्थ में शिक्षा एक ऐसी प्रक्रिया है जो आजीवन चलती रहती है और जीवन के प्रयास प्रत्येक अनुभव में उसके भंडार में वृद्धि होती है, ये कथन किसका है? सभी लोग बताएंगे। बहुत ही बढ़िया, J S Mackenzie, option number हम क्या कहेंगे, बी की ओर जाएंगे। J S Mackenzie option number B की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा के व्यापक अर्थ में वे सब प्रभाव आते हैं जो व्यक्ति को जन्म से लेकर मृत्यु तक प्रभावित करते हैं, ये कथन किसका है? हाँ, सभी लोग बताएंगे, शिक्षा के व्यापक अर्थ में वे सब प्रभाव आते हैं जो व्यक्ति को जन्म से लेकर मृत्यु तक प्रभावित करते हैं, ये किसने कहा था? प्रोफेसर जमविल, ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है सी परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो यहां बोला गया है शिक्षा व्यक्तियों की उन सब शक्तियों का विकास करती है जिसमें वह अपने वातावरण पर अधिकार प्राप्त कर सके और अपनी भावी आशाओं को पूरा कर सके, ये कथन किसका है? शिक्षा व्यक्ति की उन सब शक्तियों का विकास करती है जिससे वह अपने वातावरण पर अधिकार प्राप्त कर सके और अपनी भावी आशाओं को पूरा कर सके। ये कथन किसका है? तो सभी का आंसर आना चाहिए option number A, John Dewey. John Dewey का है, ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा छा, शिक्षा शास्त्र छात्र के शरीर और आत्मा में उन सब सौंदर्य और पूर्णताओं का विकास करती है जिसके योग्य है वह। यह कथन किसका है? शिक्षा शास्त्र के शरीर और आत्मा में उन सब सौंदर्य एवं पूर्णता का विकास करती है जिसके योग्य है, योग्य वह है। यह कथन किसका है? प्लेटो, ऑप्शन नंबर प्लेटो की कह देंगे, ऑप्शन नंबर डी की ओर जाएंगे, प्लेटो का यह कथन है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, संकुचित अर्थ में शिक्षा का अभिप्राय हमारी शक्ति के विकास और उन्नति के लिए चिंता कह सकते हैं चेतनापूर्वक किए गए किसी भी प्रयास से हो सकता है। यह कथन किसका है? यह लेखक कौन है इस कथन के, सभी लोग बताएंगे। तो J S Mackenzie, option number A की ओर जाएंगे, जे एस मैकेंजी कह सकते हैं इसको। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे बोला जा रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा मनुष्य की शक्ति विशेष रूप से मानसिक शक्ति का विकास करती है जिससे कि वह परम सत्य विषम एवं सुंदरम का चिंतन करके योग बन सके। यह कथन किसका है? तो सभी का आंसर आएगा ऑप्शन नंबर ए, अरस्तु का है यह कथन। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। कह रहा है शिक्षा में मनुष्य की जन्मजात शक्तियों का स्वाभाविक समाजपूर्वक और समाजपूर्ण और प्रगतिशील विकास होता है। ये किसने कहा? तो आप ये किसने कहा? तो आप कहोगे ये कहा था पेस्टालॉजी ने, ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा वैश्विकता का पूर्ण विकास है जिससे कि वह व्यक्ति अपनी पूर्ण योग्यताओं के अनुसार मानव जीवन को योग दे सके। यह कथन किसका है? तो बहुत option number T P Nunn, क्या होगा? टी पी नन का है ये कथन। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया शिक्षा में सॉरी शिक्षा से मेरा तात्पर्य बालक और मनुष्य के शरीर, मन और आत्मा के उत्कृष्ट एवं सर्वांगीण विकास से है। यह कथन किसका है? महात्मा गांधी का है, ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, सर्वोत्तम शिक्षा वह है जो हमें केवल सूचना नहीं देती अपितु हमारे जीवन और संपूर्ण सृष्टि में दात्म स्थायित्व कह सकते स्थापित करती है, दायित्व स्थापित करती है। कथन किसका है?
रविंद्रनाथ टैगोर का है, ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, पदार्थों के, देखो पदार्थों के पदार्थों के, एक जस्ट मोमेंट रुकेंगे, पदार्थों के सनातन स्वरूप का ज्ञान प्राप्त करना ही दर्शन है, ये किसने कहा था? पदार्थों के सनातन स्वरूप का ज्ञान प्राप्त करना ही करना ही दर्शन है, ये किसने कहा था? ये प्लेटो द्वारा कहा गया था, ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सभी छात्रों से कहना चाहेंगे वो पीडीएफ को डाउनलोड कर ले, पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाके डाउनलोड कर लीजिए। दर्शन एक ऐसा विज्ञान है जो परम तत्व के पदार्थ स्वरूप की जाँच करता है, ये कथन किसका है? ये अरस्तु का है, ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, दर्शन शोध की क्रिया का विज्ञान उसकी आलोचना है, ये कथन किसका है? ये कह सकते हैं काट, एक कथन जो होता है वो कांट का है, ऑप्शन नंबर हम कांट कह सकते हैं। ये कथन किसका है? कांट का है, कांट, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दर्शन ज्ञान का विज्ञान है, ये कथन किसका है? ये फिस्ते का है, ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दर्शन विज्ञान का विज्ञान है, ये कथन किसका है? ये कॉम्टे का है, ऑप्शन नंबर डी की ओर जाएँगे। दर्शन विज्ञान का सभ्य एवं विश्व व्यापक ज्ञान है, ये कथन किसका है? ये हर्बर्ट स्पेंसर का है, ऑप्शन नंबर हम ए की ओर जाएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दर्शन दर्शन वास्तविकता के रूप में, रूप का भाकार्किक विवेचन है, ये कथन किसका है? भाकार्किक विवेचन है, ये किस, कथन किसका है? सभी का आंसर आना चाहिए, इसका आंसर क्या होगा बेटा, एक बार कमेंट सेक्शन बताएँगे। ये doctor Radha Krishna option number C की ओर जाएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दर्शन की सहायता के अभाव में शिक्षा सही मार्ग पर नहीं चल सकती, ये किसने कहा? जेंटल ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएँगे, जेंटल ने कहा था ये बात। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सब एक बार कमेंट सेक्शन में ध्यान से पढ़ेंगे, ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ बोला गया पीडीएफ को जरूर डाउनलोड कर लें, पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। यहाँ बोला गया सच्ची शिक्षा की सच्चे दर्शनी से ही, देखो सच्ची शिक्षा की सच्ची दर्शनी से ही आशा की सकती है, की जा सकती है, ये कथन किसका है? स्पेंसर, ऑप्शन नंबर डी की ओर जाएँगे। शिक्षा और दर्शन एक सिक्के के ही पहलू के समान है, ये कथन किसका है? शिक्षा और दर्शन एक ही सिक्के के पहलू के समान है, ये कथन किसका है? ये रॉस का है, ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दर्शन व शिक्षा एक दूसरे के पूरक है, ये कथन किसका है?
सभी का आंसर आना चाहिए, इसका ऑप्शन क्या होगा? रॉस। ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएँगे। दर्शन का अर्थ क्या होता है? सभी लोग बताएँगे दर्शन का अर्थ क्या होता है। बिल्कुल ठीक, सभी का आंसर आना चाहिए बेटा। देखना होता है, दर्शन का मतलब होता है देखना, किसी को दर्शन करना देखना कहलाता है। दर्शन का अध्ययन किस कारण से होता है? शिक्षा के सैद्धांतिक आधार को समझने के लिए होता है। ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा दर्शन क्या है? शिक्षा दर्शन क्या है? सभी लोग एक बार आंसर देंगे इसका। ए बी सी क्या हुआ बताइए एक बार। कहेंगे शैक्षिक सिद्धांतों में दर्शन का प्रयोग शिक्षा दर्शन कहलाता है, इस प्रकार से कह सकते हैं। दर्शन की परिभाषा एक ऐसा प्रयास के रूप में दी जा सकती है जिसके द्वारा पूर्ण संपूर्ण मानव अनुभूतियों के विषय में सत्यता को विचार किया जाता है अथवा उसके द्वारा हम अपने अनुभवों का वास्तविक सार कर जानते हैं। ये कथन किसका है? उसके द्वारा हम अपने अनुभवों का वास्तविक सार जानते हैं, ये कथन किसका है? ब्राइटमैन ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। चौंतीसवां क्वेश्चन है, शिक्षा दर्शन का गतिशील पहलू है। ये दर्शनिक कह सकते हैं विश्वास, वह सक्रिय पक्ष है और जीवन की आदर्शों को प्राप्त करने का वास्तविक साधन है। ये कथन किसका है? ये किसका है बेटा? रोश का है। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएँगे। दर्शन का संबंध शिक्षा के उद्देश्यों को निर्धारित करने से है, ये कथन किसका है? दर्शन का संबंध शिक्षा के उद्देश्यों को निर्धारित करने से है, ये कथन किसका है? ड्यूबी ऑप्शन नंबर की ओर जाएँगे। किसके? ड्यूबी ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा की निम्नलिखित परिभाषा दी किसने दी? परिभाषा किसने की? व्यक्ति में अंतर्निहित पूर्णता ही अभिव्यक्ति की शिक्षा है, ये किसने कहा था? सभी लोगों का आंसर आना चाहिए विवेकानंद। बहुत ही बढ़िया बेटा, बहुत ही बढ़िया, सभी का विवेकानंद आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने कहा कि शिक्षा वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा बालक की जन्मजात शक्ति बाहर प्रकट होती है? बताइए किसने कहा था ये कि बालक की जो जन्मजात शक्तियाँ होती हैं वो बाहर प्रकट होती हैं, ये किसने कहा था?
बहुत ही बढ़िया, ऑप्शन नंबर फ्रोवेल ए की ओर जाएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा वह अर्थ है प्रत्येक मनुष्य के मस्तिष्क में आदर्श रूप से विद्वान संसार के सर्वमान्य विचारों को प्रकाश में लाना है और शिक्षा की इस परिभाषा किसने लिखी थी? इस शिक्षा की जो परिभाषा दी गई थी वो किसके द्वारा लिखी गई थी? सुक्रांत। बहुत ही बढ़िया बेटा, सुक्रांत के द्वारा लिखी गई थी। ऑप्शन नंबर बी रहेगा इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दर्शन अपने सामान्य रूप से शिक्षा का सिद्धांत ही है, ये कथन किसका है? दर्शन अपने सामान्य रूप से शिक्षा का सिद्धांत ही है, ये कथन किसका है? John Dewey. Option number A की ओर जाएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दर्शन शास्त्र ही, दर्शन शास्त्र की समान सहायता के बिना पूर्णता और कह सकते हैं स्पष्टता को प्राप्त नहीं कर सकती, ये कथन किसका है? दर्शन शास्त्र की सहायता के बिना पूर्णता और स्पष्टता जो होती है उसको प्राप्त नहीं कर सकती, ये कथन किसका है? बहुत ही बढ़िया बेटा, फिस्ते का है। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा दर्शन की सहायता के बिना पूर्णता और स्पष्टता प्राप्त नहीं की जा सकती, ये कथन किसका है? ये शिक्षा दर्शन के द्वारा था, ये दर्शन शास्त्र के द्वारा था, वो था फिस्ते। ये क्या होगा बेटा, इसका बताओ नीचे वाले का आंसर, इसका भी फिस्ते होगा बेटा, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी की ओर, सी की ओर जाएँगे, बी और सी हो जाएगा, फिस्ते फिस्ते रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दर्शन जीवन की गतिशील पहलू और शिक्षा का विचारात्मक पहलू है, एक कथन किसका है? सभी लोग बताएँगे एक बार। हाँ, सभी लोग लाइक कर देंगे और पीडीएफ को डाउनलोड कर लेंगे। पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है और ऐप का भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। Play Store से जाकर Paper Hacker सर्च करके डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you for watching this video. Please channel को सब्सक्राइब कर लीजिए और चैनल दोस्तों को शेयर कर दीजिए। यूनिट फर्स्ट खत्म होने वाली है, इसमें पचास क्वेश्चन थे। इस क्वेश्चन को पहले आंसर दीजिए। बयालीसवें क्वेश्चन क्या होगा कि दर्शन जीवन का गतिशील पहलू एवं शिक्षा का विचारात्मक पहलू है, ये कथन किसका है? रॉस का। बहुत ही बढ़िया बेटा, ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा दर्शन का उद्देश्य है, शिक्षा दर्शन का उद्देश्य है व्यक्ति का सर्वांगीण विकास करना, लेकिन दर्शन का उद्देश्य है, ये बताइए। तैतालीस का आंसर क्या होगा बेटा? सभी लोगों का आंसर आना चाहिए, एक बार बताओ। हम्म, वैचारिक, बहुत ही बढ़िया बेटा, सभी का आ गया वैचारिक एवं मानसिक विकास। हाँ, वैचारिक व मानसिक विकास, बात वही है, ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो यहाँ बोला गया है वर्तमान दर्शन की अनुसार, वर्तमान दर्शन के अनुसार आज अनु, देखो यहाँ कह रहा है आज अनुशासन का सर्वोत्तम स्वरूप हो सकता है। वर्तमान दर्शन के अनुसार आज अनुशासन का सर्वोत्तम स्वरूप हो सकता है, ये किसने कहा था?
बहुत ही बढ़िया, स्वअनुशासन। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो ज्ञान की, जो ज्ञान की प्रयास करते हैं, जो ज्ञान का प्रयास करते हैं, की नहीं होगा, का होगा, जो ज्ञान का प्रयास करते हैं वो सब दार्शनिक है, ये किसने कहा? जो ज्ञान, देखो यहां होगा, जो ज्ञान की ही होगा, ठीक है, ज्ञान का प्रयास नहीं होगा, प्यास है, ठीक है। यहाँ देखो ज्ञान की प्यास रखते हैं, जो ज्ञान की प्यास रखते हैं वे सब दार्शनिक हैं, ये किसने कहा था? क्वेश्चन सही है बेटा, ठीक है। जो ज्ञान की प्यास रखते हैं वो सब दार्शनिक है, ये किसने कहा था? सुक्रांत, बहुत ही बढ़िया, सुक्रांत ने कहा था। ऑप्शन नंबर हम बी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसार का प्रत्येक व्यक्ति जन्मजात दार्शनिक है, ये किसने कहा? संसार का प्रत्येक व्यक्ति जन्मजात दार्शनिक है, ये किसने कहा था? सभी का आंसर आना चाहिए ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, शोपेनहावर ने कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया शिक्षा दर्शन का गत्यात्मक साधन है, ये किसने कहा? एडम्स, ऑप्शन नंबर सी की, बहुत ही बढ़िया बेटा, सभी का आंसर राइट आ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, देखेंगे सभी लोग, पीडीएफ को डाउनलोड कर लेंगे, पीडीएफ के में आपको आंसर भी सहित मिलेंगे सब कुछ, ठीक है। ये बोला गया अद्वैतवाद, देखो अद्वैतवाद वेदांत दर्शन के प्रतिपादक कौन थे? शंकराचार्य बेटा, बहुत ही बढ़िया, option number C. Next question देखेंगे, यहां कुछ क्वेश्चन है जो आपको देखने लायक है, सत्य असत्य में आपसे पूछता है इसमें, ठीक है, सत्य असत्य में आपसे पूछेगा कि ये बात सत्य है या असत्य है। जैसे बोला गया है कि शिक्षा व्यापक अर्थ में आजीवन चलने वाली प्रक्रिया है, ये सत्य है असत्य है, तो आप कहेंगे सत्य है। ये दर्शन सदैव औपचारिक शिक्षा में आते हैं, ये बात, सॉरी, निर्देश जो सदैव औपचारिक शिक्षा में आते हैं, ये बात सत्य है, ये असत्य है, तो आपको बिल्कुल बात सत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है शिक्षा पूर्ण जीवन है, ये कथन पेस्टालॉजी का है, बिल्कुल बात सही है। शिक्षा और दर्शन एक ही सिक्के के पहलू है, ये बात सत्य है असत्य है, तो आपको बिल्कुल बात सत्य है। यहां बोला शिक्षा और दर्शन के परस्पर संबंध नहीं है, तो परस्पर संबंध है या नहीं, तो आप कहोगे नहीं, ये बात तो गलत है। ऑप्शन नंबर मतलब दर्शन और शिक्षा का आपस में संबंध है वो गलत नहीं है, तो ये बात गलत है, है इन दोनों में, तो ऑप्शन नंबर हम असत्य लगाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है, देखो ध्यान से पढ़िएगा, यहां बोला गया है जीवन पर्याप्त, जीवन पर्याप्त चलने वाली शिक्षा क्या है, बताओ।
जो जीवन पर्यंत चलने वाली जो शिक्षा है वो क्या है? जीवन पर्यंत चलने वाली जो शिक्षा है वो क्या है? तो आप कहोगे अनौपचारिक है। क्या है? अनौपचारिक। ऑप्शन नंबर क्या होगा? अनौपचारिक जिसे कहेंगे, ये शिक्षा है जो जीवन पर्याप्त चलने वाली शिक्षा है, अनौपचारिक। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। किसने कहा कि जीवन व शिक्षा दोनों के लिए दर्शन परम आवश्यक है? बताओ, किसने कहा था कि जीवन व शिक्षा दोनों के लिए दर्शन परम आवश्यक है? तो सभी का आना चाहिए, ये कहा था रस्क ने। ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। शिक्षा का तात्पर्य क्या होता है बेटा? शिक्षा का तात्पर्य क्या होता है? तो आप कहोगे तथ्यों का ज्ञान शिक्षा का तात्पर्य होता है। ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। आज के हमने वीडियो में यूनिट नंबर फर्स्ट को क्लियर कर दिया दोस्तों। अब हम यूनिट नंबर टू को देखेंगे। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। मैं आपसे वादा करता हूं 2022 में यहां से बाहर कुछ नहीं जाएगा। आप चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर देना और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर कर देना। Thank you for watching this video. Channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Love you.